अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Sheer Khurma बनाने की रेसिपी, जो कि इंशाअल्लाह आने वाली ईद के लिए एक मैंडेटरी रेसिपी है, हर घर में बनती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Sheer Khurma. तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, Sheer Khurma बनाने के लिए थोड़ी सी प्रिपरेशन करनी होती है, जिसमें कि हमें ड्राई फ्रूट्स को भिगोना होता है और उनको छील कर बारीक काटना होता है। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पर छुआरे लिए हुए हैं, ये सूखी वाली खजूर होती हैं, क्योंकि ये काफ़ी सख्त होते हैं तो इनको छः सात घंटे पहले गर्म पानी में भिगो लीजिएगा और बादाम को भी छः सात घंटे पहले गर्म पानी में आप भिगो सकते हैं। बाकी जो पिस्ता, काजू और चिरौंजी है, इनको एक दो घंटे पहले भी आप भिगो सकते हैं। तो ये छुआरे हैं, छः सात घंटे भीग चुके हैं, तो अब ये मुलायम हो चुके हैं और आसानी से कट जाएंगे। सभी ड्राई फ्रूट्स को हम पतला और लंबा काट लेंगे, बारीक काट लीजिएगा। बादाम के छिलके उतार दीजिएगा, पिस्ते के भी छिलके उतार लीजिएगा और जो काजू हैं इनको बस बारीक काट लीजिएगा और चिरौंजी को भी एक दो पानी से धो लीजिएगा। तो ये तैयारी करने के बाद हमें थोड़े से चावल भी भिगोने हैं, तो आधे एक घंटे के लिए आप चावल भिगो लीजिएगा। नॉर्मल जो आप रोज़मर्रा के चावल यूज़ करते हैं वो आपको ढाई चम्मच लेना है, two and half table spoon. दो लीटर दूध के लिए two and half table spoon बिल्कुल सफिशेंट है, इसे ज़्यादा नहीं लेंगे क्योंकि हम यहाँ पर खुरमा बना रहे हैं। अगर हम ज़्यादा चावल ले लेंगे तो फिर वो चावल की खीर हो जाएगा। खुरमा में चावलों का इस्तेमाल करना एक तरह की हैक है। आ, मेरी अम्मी इसको यूज़ करती हैं, हमेशा वो खुरमा बनाती हैं तो थोड़े से चावल ज़रूर डालती हैं। इससे वो कहती हैं जो खुरमा होता है उसका एक क्रीमी और रिच टेक्सचर हो जाता है। अगर आप वेस्टर्न यूपी से बिलोंग करते हैं तो आप जानते होंगे इसको शीर नाम से पुकारते हैं और इसमें थोड़ा सा चावलों का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। तो जब तक चावल हमारे भीग रहे हैं, इधर मैंने दूध ले लिया है दो लीटर। हाई फ्लेम पर हम दूध में उबाल आने का इंतज़ार कर लेंगे। जब इसमें उबाल आ जाएगी, गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और लो फ्लेम पर हम दूध को दस मिनट के लिए पकाएंगे। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। इससे क्या होता है, जो दूध के अंदर एक्स्ट्रा वाटर कंटेंट होगा वो इवेपोरेट हो जाएगा भाप बनकर और एकदम क्रीमी और रिच हमारी शीर बनकर तैयार होगी। तो अभी दूध को हम दस मिनट के लिए पकने के लिए रख देते हैं। इस दरमियान हमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स जो हमने लिए हुए हैं उनको चॉप करके हल्का सा उनको रोस्ट कर लेना है। तो एक टेबल स्पून देसी घी गरम कर लेंगे और ये देखिए ड्राई फ्रूट्स को मैंने एकदम फाइन चॉप कर लिया है, पतला और लंबा काट लिया है। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स हम इसमें डाल देंगे। किशमिश का इस्तेमाल मैं अभी नहीं कर रही हूँ, लास्ट में यूज़ करूँगी। तो अभी मीडियम फ्लेम पर हमें ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। इससे जो ड्राई फ्रूट्स है इसका एक बहुत अच्छा नटी फ्लेवर आ जाता है और बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं ये हल्के से फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स। तो बस यहाँ पर हमारे ड्राई फ्रूट्स फ्राई हो गए, इनको हम निकाल लेंगे और दोबारा से पैन के अंदर हमें एक चम्मच देसी घी गर्म कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने सेवई ली हुई है, ये मैंने बारीक वाली सेवई ली है, आप चाहे तो जो हल्की सी इससे मोटी होती हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। और पचास ग्राम के करीब है, कप से नापेंगे तो एक कप सेवई है ये। अब हमें सेवई को भी भून लेना है। वैसे ये ऑलरेडी भुनी हुई आती हैं, लेकिन थोड़ा सा इसको घी के साथ भूनते हैं तो इसकी खुशबू और भी ज़्यादा बढ़ जाती है।
और बस थोड़ी सी क्वांटिटी में ही सेवई का इस्तेमाल होता है। ये थोड़ी सी क्वांटिटी दूध में जाकर काफ़ी बढ़ जाती है। तो बस ये पचास ग्राम सेवई है, इनको मैंने रोस्ट कर लिया है। इधर जो चावल भिगोए थे, इसको थोड़ा सा पानी डालकर हमें मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। इधर दूध को पकते हुए भी दस मिनट हो गए। दस मिनट के बाद जब हमारा दूध थोड़ा सा पक जाएगा, हमें इसके अंदर चावलों का पेस्ट डाल देना है। तो एक फ़ाइन पेस्ट बनाया था मैंने चावलों का, वो हम इसमें डाल देंगे और अब फिर से हम इसको दस मिनट के लिए पकाएंगे। तो गैस की फ्लेम को मीडियम करके लगातार चलाते हुए हम इसको पकाएंगे, क्योंकि हमने चावल डाले हैं, अगर हम नहीं चलाएंगे तो गांठें बन जाएंगी। तो यहाँ पर तकरीबन दस मिनट हो गए चावल डालने के बाद इसको पकाते हुए। टोटल बीस मिनट हो चुके हैं दूध को पकते हुए। तो इस टाइम पर अब हमें डालनी है इसके अंदर जो हमने सेवइयाँ भून कर रखी हैं और इनको मिला देना है। और इसी के साथ हमें इसमें डाल देना है ड्राई फ्रूट्स जो कि हमने रोस्ट करके रखे हुए थे। और फिर से अब हमें इसको पकने के लिए रखना है। हाँ, इसी बीच में हमें इसमें शक्कर भी ऐड कर देनी है, चीनी। तो ये थ्री बाय फोर कप मैं चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें कंडेंस्ड मिल्क भी डाल सकते हैं या फिर मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन ये जो आज खुरमा बना रही हूँ विदाउट कंडेंस्ड मिल्क और विदाउट मिल्क पाउडर के बना रही हूँ, उसके बावजूद आप देखेंगे आपको पता ही नहीं लगेगा कि आपने इसमें ये जो एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं ना इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए वो नहीं डाली हैं, क्योंकि जो हमने इसमें हैक यूज़ करी है ना चावलों की, वो इसके टेस्ट को एक नेक्स्ट लेवल पर ही लेकर चली जाएगी। बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है इसका। तो सेवई, ड्राई फ्रूट्स और चीनी डालकर भी मैंने इसको दस मिनट और पकाया। तो टोटल जो टाइमिंग है इसकी पकने की, दूध में उबाल आने के बाद तीस मिनट है। तो तीस मिनट में हमारा ये ज़बरदस्त खुरमा बनकर तैयार हो जाता है। और लास्ट में गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद हम इसमें एक टेबल स्पून kewra water डाल देंगे और एक टीस्पून छोटी इलायची का पाउडर डाल देंगे और बहुत अच्छे से इसकी मिक्सिंग कर देंगे। अब हमें क्या करना है, पाँच सात मिनट के लिए इसको गैस बंद करके एक साइड में रख देना है। उसके बाद हम इसमें जो किशमिश हमने अभी नहीं डाली थी उसका तड़का लगा देंगे। इससे क्या होता है, टेस्ट भी अच्छा जाता है और एक रिस्क जो रहता है ना कि किशमिश डालने के बाद दूध फट ना जाए, वो रिस्क बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, क्योंकि हम लास्ट में इसमें किशमिश ऐड करते हैं और जब ये हल्की सी पाँच सात मिनट ठंडा हो जाता है उसके बाद इसमें किशमिश डालते हैं तो खुरमा कभी भी नहीं फटता है। तो एक चम्मच देसी घी में मैंने इसमें तकरीबन पच्चीस तीस किशमिश डाली हैं और इसका तड़का लगा दिया है। और बस यहाँ पर हमारा खुरमा सर्व करने के लिए एकदम तैयार है। तो आप चाहें तो इसको गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं और चाहें तो इसको ठंडा भी सर्व कर सकते हैं। तो आप चाहें तो ईद के एक दिन पहले रात में ही इसको बना कर रख लें, क्योंकि पर्सनली जो इसके बेस्ट रिजल्ट्स मुझको लगते हैं वो ठंडा होने के बाद आते हैं, लेकिन कुछ लोग की प्रेफरेंस रहती है कि वो गर्म भी इसको खाते हैं। तो ये आपकी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग है, जैसा आपको पसंद हो। और बहुत ही ज़बरदस्त ये खुरमा बनकर तैयार हुआ है और बहुत टेस्टी है और एकदम रिच और क्रीमी इसका टेक्सचर है और एकदम कमाल का बनकर तैयार होता है। लास्ट में हम इसको थोड़े से पिस्तों से और बारीक कटे हुए छुआरों से चाहे तो आप इसको गार्निश कर सकते हैं। तो ट्राई कीजिएगा Sheer Khurma की आसान और ज़बरदस्त सी रेसिपी और मुझको अपनी फ़ीडबैक्स भी ज़रूर दीजिएगा कैसा बनकर तैयार हुआ आपका Sheer Khurma.
अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एकदम परफेक्ट तरीके से Kiwami Sewai बनाने की रेसिपी। बस आपको मेरा मेथड फॉलो करना है। आप इसको एक बार फॉलो कर लेंगे ना, पुराने सारे तरीके भूल जाएंगे। ये इतनी ज़बरदस्त बनकर तैयार होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Kiwami Sewai. सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और इसमें घी डालेंगे। यहाँ पर ये जो सेवई है आधा कप घी में बनकर तैयार होंगी, टोटल 125 से 130 एमएल घी में। अभी हम 1 टेबल स्पून घी पैन के अंदर डालेंगे। घी के गर्म हो जाने पर 1 कप इसमें हम मखाने डालेंगे और 1 कप मखानों को मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। टोटल 30 से 35 ग्राम मखाने थे। आधों को हमें साबित डालना है, आधों को थोड़ा सा ग्राइंड करके डालेंगे और इनको हम थोड़ा सा भून लेंगे। जब ये थोड़े से भुन जाते हैं, ये थोड़े से क्रिस्पी से हो जाते हैं, तो बस 3 से 4 मिनट के लिए भून लेंगे। यहाँ पर हमारे मखाने भुन चुके हैं, इनको हम एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इसी पैन के अंदर हमें कोई ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करना है। तो ड्राई फ्रूट्स जो हमें लेने हैं वो मैं यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ। 1/4 cup ग्रेट किया हुआ नारियल लेंगे, 1 टेबल स्पून चिरौंजी लेंगे। अगर नहीं है आपके पास चिरौंजी तो स्किप कर सकते हैं। 18 से 20 बादाम को फाइन चॉप कर लेंगे, भिगोया नहीं है मैंने, डायरेक्ट चॉप कर लिया है। और 18 से 20 काजू इनको भी चॉप कर लिया है। 1 टेबल स्पून मैंने यहाँ पर melon seeds लिए हुए हैं, ये भी ऑप्शनल है, आपके पास हैं तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। और 20 से 25 इसमें किशमिश डाल देंगे। तो ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं इनको हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है। तो वही पैन के अंदर हम फिर से घी डालेंगे, तकरीबन 1 टेबल स्पून। और अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स लिए हैं वो हमें इसमें डाल देना है। तो इसमें ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा ही जाती है, लेकिन आप अगर कम पसंद करते हैं तो क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंगली। और जो ड्राई फ्रूट्स हैं आपके पास वो आप यूज़ कर लें, जो नहीं हैं उनको आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे ड्राई फ्रूट्स भी रोस्ट हो गए हैं, इनको भी हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बोल या फिर प्लेट में। और फिर से 1 चम्मच घी गरम कर लेंगे। अब इसमें 200 ग्राम डाल देंगे khoya यानी कि मावा। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। वैसे आपको ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है, लेकिन नहीं मिल रहा है तो आप इसको घर पर भी बना सकते हैं। बहुत अच्छा टेस्ट आता है khoya डालने से सेवई के अंदर, तो अगर पॉसिबल हो तो ज़रूर डालिएगा। इसको भी हमें थोड़ा सा भून लेना है, बस 2 से 3 मिनट के लिए। जितनी भी चीज़ें हम इसमें इस्तेमाल करेंगे सबको रोस्ट करके यूज़ करेंगे, जिससे कि जो Kiwami Sewai होती है ना उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। तो यहाँ पर हमारा khoya भी भुन चुका है, इसको भी रख देते हैं अभी एक साइड में। और अब हमें सेवइयाँ भून लेनी है। तो पैन के अंदर 1 चम्मच तेल गरम कर लेंगे और इसमें हम 250 ग्राम सेवइयों को भूनेंगे, लेकिन मैं सेवई को 2 बैचेस में भूनूंगी जिससे कि अच्छे से भुन जाएंगी। तो अभी मैंने आधी सेवई ली है, तकरीबन ये 125 ग्राम होगी और बाकी की 125 ग्राम मैं दोबारा से भूनूंगी। एक साथ डाल देंगे तो ठीक से भून नहीं पाएगी, क्योंकि पैन के अंदर इतनी जगह नहीं होती है, क्योंकि सेवई काफ़ी जगह घेर लेती है। आप बाज़ार में Kiwami Sewai या फिर बनारसी सेवई कह कर लीजिएगा तो इसी तरह की सेवई आपको मिलेगी। कोशिश करिएगा कि आप बारीक सेवई यूज़ करें, क्योंकि इससे बेस्ट रिजल्ट्स आते हैं। लेकिन अगर आपको ये नहीं मिल रही हैं तो जो नॉर्मल सेवई आप यूज़ करते हैं उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए मैंने तकरीबन 3 से 4 मिनट इसको भुना है और सेवई हमारी भुन चुकी है। तो अब हमें दूसरा बैच भी फ्राई कर लेना है। सेवइयाँ भुने उसको आप पैन के अंदर स्पैचुला से ही तोड़िएगा, हाथों से नहीं तोड़िएगा। अगर आप हाथों से तोड़ेंगे तो फिर सेवइयों का चूरा सा हो जाएगा, जो कि अच्छा नहीं लगता है, अच्छा लुक भी नहीं देता है और अच्छा टेस्ट भी नहीं देता है।
तो एक एक चम्मच घी डालकर दो बैचेस में मैंने सेवई को फ्राई कर लिया है। अब हमें सारी सेवइयाँ एक जगह कर लेनी है तो उसी पैन में हम सारी सेवइयाँ डाल देंगे। और अब हमें इसमें डालना है दूध। तो एक कप आपको इसमें गर्म दूध डालना है। तो दूध को अच्छी तरह से गर्म कर दीजिएगा और इसमें डाल दीजिएगा। तकरीबन 250 ml दूध डालेंगे और दूध को चारों तरफ फैलाते हुए डालेंगे इस तरह से, जिससे कि सारी सेवइयाँ दूध में अच्छी तरह से भीग जाएं। आप जब इसमें दूध डालें तो गैस की फ्लेम आपकी ऑफ होनी चाहिए, क्योंकि दूध डालकर हमें सेवइयों को पकाना नहीं है, सिर्फ इसमें गर्म दूध डालना है। तो अभी गैस बंद है और इसको हम ढक कर रख देंगे। ऐसा करने से जो सेवइयाँ हैं दूध के साथ दम हो जाएंगी और जब हम सेवइयों को चाशनी में डालेंगे तो वो बिल्कुल भी टाइट नहीं होंगी। अक्सर चाशनी में जाने के बाद सेवइयाँ अकड़ जाती हैं, तो अगर आप ये प्रोसेस कर लेंगे तो आपकी सेवई कभी भी नहीं अकड़ेगी और एकदम बेहतरीन आपकी Kiwami Sewai बनकर तैयार होगी। तो अभी रख देते हैं इसको एक साइड में और बना लेते हैं हम चाशनी। तो एक बड़ा वैसे ले लेंगे जिसमें कि Kiwami Sewai तैयार करनी है और इसमें बाकी का बचा सारा घी डाल देंगे। तकरीबन दो टेबल स्पून घी बचा था, वो भी हम इसमें डाल देंगे। तो कुल मिलाकर 125 से 130 ml घी यूज़ हो गया है यहाँ पर। अब इसमें चार छोटी इलायची और चार लौंग डालकर इसको थोड़ा सा क्रैकल कर लेंगे। अब इसमें साढ़े तीन कप यानी कि 750 ग्राम शक्कर डालेंगे। जितनी सेवई है उसका तीन गुना ज़्यादा हमें यहाँ पर शक्कर यानी कि चीनी का इस्तेमाल करना है। तो 250 ग्राम मैंने सेवई ली थी, तो हम डालेंगे 750 ग्राम शक्कर। जो इसमें लिक्विड है यानी कि पानी और दूध, वो भी शक्कर के बराबर ही जाएगा यानी कि 750 ml। लेकिन हम एक कप दूध पहले डाल चुके हैं, तो इस टाइम हमें बस दो कप यानी कि 500 ml पानी लेना है। तो 750 ग्राम शक्कर में 500 ml पानी मैंने ऐड कर दिया है। अब हाई फ्लेम पर हम इसको पकने के लिए रख देंगे। इसको हमें पका लेना है जब तक शक्कर पानी में अच्छी तरह से घुल नहीं जाती है। तो यहाँ पर शक्कर पानी में घुल चुकी है हाई फ्लेम पर, इसमें उबाल आ चुकी है। अब डाल देंगे इसमें एक टीस्पून छोटी इलायची का powder, red orange food colour डाल देंगे और दो टीस्पून के करीब kewra water डाल देंगे। आप चाहें तो food color जो है उसको स्किप भी कर सकते हैं, उसके बगैर भी आप इसको बना सकते हैं। अब हमें इसको मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है। हमें इसमें एक शहद जैसा गाढ़ापन लाना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं बनानी है। बस आप गैस की फ्लेम को मीडियम पर रख दीजिएगा और घड़ी देखकर चार से पाँच मिनट में आपको गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। लगातार चलाते रहेगा क्योंकि शक्कर है वो नीचे लग सकती है। जब इस तरह का एक चिपचिपापन आ जाए इसके अंदर, ये देखिए इस तरह से शहद जैसा चिपचिपापन आ जाए, तो बस समझ लीजिए कि चाशनी बनकर तैयार है। अब गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देंगे और जो हमने मखाने भून कर रखे हुए थे वो सारे इसमें डाल देंगे। इसी के साथ जो ड्राई फ्रूट्स भुने थे वो भी डाल देंगे। थोड़े से मैं बचा लूँगी, गार्निशिंग में इसका इस्तेमाल करूँगी। तो ये मैंने थोड़े से बचा लिए हैं, लास्ट में इसको यूज़ कर लेंगे। मिला देंगे इसको और लो फ्लेम पर इसको पकने देंगे, बिल्कुल धीमी आंच है, डेढ़ से दो मिनट के लिए इसको पकाएंगे। साथ ही में जो हमने खोया भुना हुआ है वो भी हमें इसके अंदर डाल देना है इसी टाइम पर। खूब अच्छे से इसको मिक्स कर देना है और लो फ्लेम पर बस डेढ़ से दो मिनट के लिए इसको पकाना है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा रखना है इस टाइम पर। और बस जब ये डेढ़ से दो मिनट के लिए खूब अच्छी तरह से पक जाए तो इस टाइम पर हमें इसके अंदर ऐड कर देनी है सेवइयाँ।
तो जो सेवई हमने दूध के साथ भिगो कर दम पर रख दी थी वो हम इसमें डाल देंगे। दूध के साथ दम करने से सेवई आपकी एकदम सॉफ्ट रहेगी, बिल्कुल भी ये टाइट नहीं होगी, यानी कि ये बिल्कुल भी अकड़ेगी नहीं। तो अब थोड़ी सी गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा और खूब अच्छे से इसकी मिक्सिंग कर दीजिएगा और मीडियम फ्लेम पर इसको पका लेंगे। एक उबाल आने का इसके अंदर वेट कर लेते हैं। जब उबाल इसके अंदर आ जाएगी मीडियम फ्लेम पर, तब हमें इसको थोड़ा सा ढक देना है और बस लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए पकाएंगे। बिल्कुल गैस की फ्लेम को लो करके दो मिनट के लिए इसको पकने के लिए रख देंगे। तो दो मिनट के बाद कुछ इस तरह से इसके रिज़ल्ट्स हैं। तो हमारे Kiwami Sewai बनकर तैयार है। लेकिन इसको जो सर्व करने का तरीका होता है ना, वो आप इसको सर्व करिएगा तकरीबन डेढ़ से दो घंटे बाद। आप बनाकर इसको रख दीजिएगा और धीरे धीरे सेवई जो है वो चाशनी को जज्ब करती रहेगी, जिससे कि जो इसका एक्चुअल टेस्ट आता है ना तभी आता है। तो जब आपको जिस दिन इसको बनाना है ना तो डेढ़ दो घंटे पहले ही बनाइएगा, मेहमानों के आने से पहले, जिससे कि इसका एक्चुअल टेस्ट आएगा। तो तकरीबन एक घंटे के बाद मैं आपको इसके रिज़ल्ट दिखा रही हूँ, ये देखिए। तो अगर आप इसको डेढ़ दो घंटे के लिए छोड़ देंगे तो और भी ज़्यादा इसका परफेक्ट टेक्सचर, परफेक्ट लुक आ जाता है। और आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त हमारी Kiwami Sewai बनकर तैयार है। एकदम रसीली है, एकदम जूसी है और बिल्कुल भी टाइट नहीं है सेवई। बहुत ही ज़बरदस्त इसका टेस्ट है और अमेजिंग बनी है, बहुत टेस्टी बनती है। बस आप इसको बनाएं और बिल्कुल बेफिक्र होकर बनाएं, क्योंकि इंशाल्लाह आपकी सेवई बहुत अच्छी बनने वाली है जब इस तरीके से आप बनाएंगे। अब तकरीबन दो घंटा हो गया था तो मैंने सोचा इसके रिज़ल्ट्स आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, दो घंटे के बाद कुछ इस तरह के इसके रिज़ल्ट्स हैं। तो बस आपको इसको रूम टेम्परेचर पर ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। डेढ़ से दो घंटे के बाद एकदम परफेक्ट आपकी Kiwami Sewai बनकर तैयार हो जाएगी, जो कि सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार, बिल्कुल रेडी होगी। तो इस टाइम पर आप इसको सर्व कर सकते हैं। अगर आप इसको गर्म सर्व करना चाहते हैं तो इस टाइम पर आप इसको धीमी आंच पर रख दीजिएगा या फिर माइक्रोवेव में आप इसको गर्म कर लीजिएगा। और ये देखिए, एकदम ज़बरदस्त, बहुत ही परफेक्ट हमारी Kiwami Sewai बनकर तैयार है। बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स आते हैं इसके और कमाल की बनकर तैयार होती है। बस आप बनाएंगे ना तो आपके मेहमान आपकी वाहवाही करते हुए नहीं थकेंगे, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ट्राई कीजिएगा ये ज़बरदस्त Kiwami Sewai की रेसिपी को और मुझको अपनी फ़ीडबैक्स भी लाजमी दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है मुझे हमेशा आपके फ़ीडबैक्स का इंतज़ार रहता है। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।